हेलो फ्रेंड्स, मैं यशवंत स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel NEEV coaching institute पर। तो आज का वीडियो हमारा रहेगा diesel mechanic का जो टेस्ट सीरीज़ चल रही है उसका थर्टीन्थ वीडियो, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ का थर्टीन्थ वीडियो रहेगा, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन हम कर चुके हैं, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन हम कर चुके हैं इसमें, ठीक है। तो आज जो रहेंगे हमारे बाकी के आगे के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, जो कि हम स्टार्ट करेंगे। और अभी इससे पहले मैंने जो प्रीवियस जो वीडियो है उनमें भी काफ़ी क्वेश्चंस करा चुके हैं। और जैसा कि यदि आप वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और शेयर कीजिए, ठीक है। तो ये हमारी जो वीडियो सीरीज़ है तेरह है, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा था, फर्स्ट क्वेश्चन है which lubrication system used separate oil tank, मतलब किस स्नेहन प्रणाली ने अलग तेल टैंक का उपयोग किया, मतलब किस स्नेहन प्रणाली में, थोड़ा सा हिंदी में है, आप इंग्लिश प्रेफर करते चलिएगा, है ना। Which lubrication system used separate oil tank, मतलब किस स्नेहन प्रणाली में एक अलग सेपरेट जो अलग तेल टैंक उनका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन है wet sump lubrication, splash lubrication या पेट्रोल ऑयल lubrication या ड्राई सम्प lubrication. चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर बताएं। और जैसा कि आप बोल रहे हैं कि पीडीएफ के लिए, तो मेरा आपको सजेशन ये रहेगा, पीडीएफ को मैं प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन आप इनके खुद यदि नोट्स बनाएंगे तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। क्या है कि खुद के द्वारा बनाए हुए नोट्स ही हमेशा काम पड़ते हैं। बाकी आप पीडीएफ लेना चाह रहे हैं तो मैं कुछ दिनों में टेलीग्राम चैनल बना दूंगा, then उसके ऊपर मैं पीडीएफ देते रहूँगा। लेकिन रिक्वेस्ट यही कि आप यदि खुद से नोट्स बनाते हैं, तैयार करते हैं तो ये रिवीजन भी हो जाता है आपका। जैसे एक बार आप वीडियो देख लेंगे और फिर आप खुद नोट बना लेंगे तो आपको ये बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो देखते हैं इसमें कौन सा होगा आंसर। अलग तेल टैंक किसमें होता है? आंसर होगा शुष्क नावदन स्नेहन, मतलब ड्राई सम्प lubrication आप रखें इसका आंसर, ठीक है। ये होगा ड्राई सम्प lubrication, ठीक है। तो इसका आंसर होगा क्या? डी।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और इसमें ये होता है, देखिए ये है आपका ड्राई सम lubrication. चलिए मैं इसको थोड़ा सा समझा देता हूँ ताकि आपको जो है lubrication, वैसे तो मैं ये अलग से कराऊंगा लेकिन फिर भी अभी थोड़ा सा नॉलेज दे देता हूँ। देखिए क्या होता है ड्राई सम्प lubrication में। ड्राई सम्प lubrication में होता ये है कि अभी आपके पास इसमें जैसे कि नाम से स्पष्ट है आपका, है ना, ड्राई सम्प, सूखा सम्प lubrication. होता ये है कि मान लीजिए ये है आपका एक, यहाँ पर आपका बियरिंग्स वगैरह है, कुछ भी आपका इंजन है। अब इंजन के पार्ट्स को lubrication कैसे प्रोवाइड की जाती है? सबसे पहले तो ये lubrication की क्यों जाती है, ये इसलिए कि जैसे मशीन्स के जो पार्ट्स रहते हैं, है ना, जैसे बेयरिंग रहती है या फिर मैन जनरल या जर्नल जो भी आपका मशीन जो पार्ट्स रहते हैं, है ना, उनको जो है उनमें घिसावट कम हो। जैसे प्रोजेक्ट चलते रहते हैं तो उनमें घिसावट भी होती है, ठीक है, घुसा घिसावट कम हो और इसमें हो ये इसमें जो फ्रीली वर्क करें, ठीक है, इसीलिए lubrication किया जाता है। तो lubrication के कई टाइप होते हैं, जैसे वेट सम डुप्लीके lubrication, ठीक है, dry sump lubrication, mist lubrication, ठीक है। ये हम lubrication के बारे में मैं डिस्कस कर लूँगा, एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा, ठीक है, प्लेलिस्ट में डाल दूँगा, आप चेक कर लीजिएगा। और आज हम समझते हैं थोड़ा सा ड्राई सम्प lubrication को ब्रीफली देख लेते हैं थोड़ा सा, ना। देखिए क्या होता है, सबसे पहले एक इसमें होता है ड्राई सम्प, ठीक है। ड्राई सम्प मतलब कि यहाँ पर एक ये सूखा हुआ सम्प रहता है, ठीक, आया समझ में। चलिए देखिए इसमें होता है कि ये ड्राई सम्प होता है, ठीक। ये है ड्राई सम्प lubrication में एक ड्राई सम्प होता है जो कि क्रैंककेस के नीचे लगा हुआ होता है। इंजन क्रैंककेस जानते क्रैंककेस जानते हैं आप, इंजन क्रैंककेस, ठीक है, उसके नीचे ये लगा हुआ होता है। और उसके बाद फिर ये स्ट्रेनर यहाँ से लगा हुआ होता है। और होता ये है कि जब यहाँ पर जो आपका जो इंजन पार्ट्स रहते हैं उनमें जैसे ही यहाँ लुब्रिकेंट हो जाता है तो वो जो ऑयल रहता है वो यहाँ पर टपकता रहता है यहाँ से। और ये इस सम्प में आने के बाद ऐसा नहीं है कि वो यहाँ पर भर जाएगा, ठीक है, यहाँ पर हम स्टोर नहीं करेंगे इसको। स्टोर ना करके क्या करेंगे, यहाँ पर लगा हुआ होता है एक हमारे पास स्केवेंजिंग पंप, ठीक है, ये लगा हुआ होता है स्केवेंजिंग पंप। इसके द्वारा जो भी यहाँ से ऑयल आता है, ठीक है, या जो भी lubrication आता है, इसको हम इसके द्वारा खींच लेते हैं, ठीक है, पंप कर ले, पंप के द्वारा खींच लेते हैं, फिर आगे इसको फॉरवर्ड कर देते हैं, ठीक है, आगे इसको फॉरवर्ड कर देते हैं, फिर फ़िल्टर द्वारा, ठीक, फिर फ़िल्टर द्वारा यहाँ पर फ़िल्टर किया जाता है उसको। और एक यहाँ पर लगा हुआ होता है प्रेशर वॉल्व, ठीक है, प्रेशर रिलीफ वॉल्व लगा हुआ होता है ताकि उसका प्रेशर हम मेंटेन कर सकें। यहाँ से प्रेशर को मेंटेन कर लिया जाता है। ये ऑयल रहता है, यहाँ से हम स्केवेंजिंग पंप द्वारा इसको खींचते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर फ़िल्टर करते हैं। और एक यहाँ पर लगा हुआ होता है क्या, प्रेशर रिलीफ, प्रेशर वॉल्व लगा हुआ होता है, जिसके कारण हम प्रेशर को मेंटेन करते हैं। फिर यहाँ से ये जो है ऑयल जाता है और फिर सप्लाई टैंक में चला जाता है, ठीक। फिर यहाँ पर एक और आपका प्रेशर रिलीज वॉल्व लगा हुआ होता है, ठीक है, प्रेशर वॉल्व रिलीज लगा हुआ होता है, ठीक है। तो यहाँ से फिर इसके द्वारा यहाँ से प्रेशर को मेंटेन करके फिर आगे हम यहाँ फॉरवर्ड कर देते हैं। तो ये इस तरह से यहाँ पर बियरिंग में चला जाता है। ऑयल कूलर होने के बाद यहाँ पर फिल्टर जो लगा ये होता है ऑयल कूलर, यहाँ पर कूलर होने के बाद फिर डायरेक्ट बियरिंग में चला जाता है। बियरिंग मतलब ये आपके क्रैंक जो क्रैंक शाफ्ट वगैरह रहता है, मैन जर्नल रहता है, उसमें चले जाता है, ठीक है। फिर वहाँ से इस तरह से होकर डायरेक्ट फिर यहाँ आता, कहाँ पर आता है ये ड्राई सम्प में। ये इस तरह से फिर हम वही प्रोसेस अपनाते रहते हैं और ये इस तरह से चलता रहता है, ठीक। ये इस तरह से इसकी वर्किंग प्रोसेस रहती है, ठीक है। ये रहता है आपका ड्राई सम्प lubrication, ओके। अब देखिए इसमें क्या होता है कि ये आसानी से ये वर्किंग में रहता है, फास्टली वर्क करता रहता है। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए प्रेशर रिलीज, प्रेशर वॉल्व लगे हुए होते हैं दो, जिसके कारण से इसे प्रॉपर मेंटेन, प्रेशर को मेंटेन करते हैं, जिसके कारण से ये प्रॉपरली वर्क करता है, ठीक है। दो प्रेशर वॉल्व लगे हुए होते हैं, एक वॉल्व ये लगा हुआ होता है, एक वॉल्व ये लगा हुआ होता है, जिसके कारण से ये प्रेशर वॉल्व मेंटेन करके हुए चलते हैं, तो इसका प्रेशर मेंटेन रहता है, ठीक है। तो ये बेनिफिट रहते हैं इसके, ठीक। चलिए, ये आपको आशा करता हूँ कि आपको समझ आया हो, ओके। इस तरह से मैं बीच में कोई भी क्वेश्चन आता है तो ब्रीफली समझा दिया करूँगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसका आंसर आपको पता है, इसका आंसर आप ड्राई सम्प lubrication, ठीक है। इस स्नेहन प्रणाली में अलग तेल टैंक का उपयोग किया जाता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है dry sump lubrication, okay, dry sump lubrication. चलिए आपसे पूछा जा रहा है which type of lubrication system used in two stroke engine. Two stroke engine में किस तरह की lubrication सिस्टम को यूज़ किया जाता है, बताएं इसका आंसर। देखिए जैसा कि अभी मैंने बताया था आपको कि आ, कुछ तीन टाइप्स के lubrication, जैसे एक ड्राई सम्प होता है, ड्राई सम्प lubrication है ना, और पीछे हमने अभी देखा यहाँ पर ये dry sump lubrication, wet sump lubrication, ठीक है, और एक होता है मिस्ट lubrication, ठीक है। मिस्ट मतलब हिंदी में इसका मतलब होता है धुंध, ठीक है। तो जैसे छोटे छोटे जो पार्टिकल्स रहते हैं ना पानी के छोटे छोटे पार्टिकल, तो वहीं इसी तरीके से यहाँ पर जो होता है क्या, पानी का ना रहकर lubrication जो हम यूज़ करते हैं, ठीक है, इसमें तो इस तरह से होते हैं। तो इसमें आपसे अभी ये क्वेश्चन पूछा गया है कि वो which type of your lubrication system used in two stroke engine. Two stroke engine में किस प्रकार के स्नेहन प्रणाली का उपयोग किया जाता है? तो आपसे ऑप्शन में है ड्राई सम lubrication या वेट सम lubrication या पेट्रोल ऑयल lubrication या स्प्लैश। अब स्प्लैश lubrication क्या होता है, इसको भी मैं एक बार ब्रीफली नेक्स्ट यदि क्वेश्चन आता है आगे तो इसको ब्रीफली मैं समझा दूंगा, ठीक है। स्प्लैश lubrication क्या होता है, ठीक है। और अभी इसका आंसर आप बताएं क्या होगा इसका आंसर। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, इसका होगा पेट्रोल ऑयल lubrication, ठीक है। Which type of lubrication is use in two stroke engine, तो होगा आंसर पेट्रोल ऑयल lubrication, ठीक है। चलिए इसका आंसर होगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। Which part of the engine mark as X, engine के किस भाग को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है। अब कौन सा पार्ट यहाँ पर है, ये जो पार्ट है, ठीक है। आपसे ये पूछा गया है कि ये भाग, इंजन का ये भाग को क्या कहा जाता है। ये देखा आपको, ये जैसे कि यहाँ पर है फ्लाई व्हील, है ना, ये मेन जर्नल हो गया और इसी के ऊपर कैमशाफ्ट लगा हुआ है, ये बेल्ट, ठीक, ये जर्नल, मेन जर्नल, ठीक है, ये कैमशाफ्ट। तो अब आपसे इसी में यही पूछा गया है कि इस पार्ट को क्या कहा जाता है। ध्यान से देखें, इस पार्ट को क्या कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखिए, तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है सक्शन पंप होगा या ऑयल फिल्टर या ऑयल पंप या ऑयल स्ट्रेनर, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, देखें इसको फिर से दोबारा से, क्या होगा ये, ये होगा ऑयल पंप, ठीक है। इसका आंसर होगा ऑयल पंप, ठीक है। ऑयल फिल्टर के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया है, ठीक है, ब्रीफली बताया हुआ है, एक बार आप जाकर देख सकते हैं उसे, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका ऑयल पंप, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये इसको बोला जाता है ऑयल पंप, ठीक है। चलिए अब आपसे पूछा गया है कि which part drive oil pump, oil pump को कौन सा भाग चलाता है।
क्रैंक शाफ्ट चलाता है या कैम शाफ्ट या क्रैंक पुली या टाइमिंग गियर्स। टाइमिंग गियर्स ये सभी मैं इसके बारे में पूरा डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है, पहले भी हर वीडियो में मैं डिस्कस करते हुए आता हूँ, तो ऑब्वियसली आपको पता होगा क्रैंक शाफ्ट क्या होता है। यहाँ पर इसी में देख लेते हैं, क्रैंक शाफ्ट ये हो जाती है आपकी, ठीक है, कैम शाफ्ट ये हो जाती है आपकी, ओके, इस तरह से आप देख सकते हैं। और इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा केम शाफ्ट, ठीक। Which part drive oil sump, बताएं ऑयल सम्प को कौन ड्राइव करता है? केम शाफ्ट कहाँ है? ये है केम शाफ्ट, ठीक है। चलिए आंसर होगा इसका cam shaft, okay. Oil pump को कौन ड्राइव करता है? आंसर होगा आपका केम शाफ्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, which part of the crank shaft flow oil to crank pin. आपसे पूछा गया है क्रैंक शाफ्ट का कौन सा हिस्सा ऑयल को क्रैंक पिन में प्रवाहित करता है, ठीक है। Which part of the crank shaft flow oil to crank pin, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? Crank web, crank shaft thrust bearing या crank crank shaft main journal या क्रैंक पुली। अभी मैंने आपको बताया इस, इसमें आप ये वाले डायग्राम में देखिए, इसमें मैन जर्नल ये होता है आपका, ठीक है, मैन जर्नल बताना होता। तो इसका आंसर क्या था आपका? मैन जर्नल में ऑयल कैसे जाता है, तो आपसे बोला जाएगा ये क्रैंक शाफ्ट मैन जर्नल, ठीक है। Which part of the crank shaft flow oil to crank pin, इसका आंसर होगा crank shaft main journal. Main journal बता दिया मैंने क्या होता है ना, तो इसका आंसर होगा ये, ठीक है, सी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which device sucks oil from oil sump, oil sump से ऑयल कौन चूषण करता है, मतलब ये जो है, मतलब जैसे ऑयल पंप है यहाँ पर, है ना, जो होता है जैसे ऑयल सम्प, मैंने अभी पीछे जो समझाया था ऑयल सम्प, है ना, ये वाले पार्ट में देखिएगा ऑयल सम्प ये होता है, यहाँ से ऑयल को कौन चूषण करता है, मतलब सक करता है। यहाँ देखिए ठीक, तो इसका आंसर कौन होगा, कौन करता है वहाँ पर देखें, फिल्टर करता है, सॉरी ये ऑयल पंप करता है, ठीक है, ठीक, कौन होगा इसका आंसर क्या होगा, पंप। ठीक, इसका आंसर होगा पंप। ओके, तो क्वेश्चन लिखते चलें तो बेस्ट रहेगा, क्वेश्चन लिखेंगे तो आपको भी नॉलेज में हो जाएगा और रिवीजन भी हो जाएगा, है ना। चलिए क्वेश्चन विथ ये आंसर इस तरह से लिखते हुए चलें आप, है ना। और जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन रहती है तो उसे भी थोड़ा सा आप खुद ये डायग्राम बनाते हुए चलेंगे तो ये बेस्ट रहेगा, है ना। डायग्राम की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Where the metal fins are provide in the air cooled engine. Air cooled engine में धातु के पंख कहाँ प्रदान किए जाते हैं? जैसा कि कल के वीडियो में हम देखा हो गया है ना, क्या एयर फिन्स क्या होती हैं, है ना। जैसे जो इंजन रहता है मैंने कल के वीडियो में पूरा बताया हुआ है कि उसमें एयर फिन्स का यू एयर जो एयर कूल्ड इंजन रहता है, ठीक है, तो उसमें जो air cooling engine, air cooling system जो मैंने कल बताया हुआ था, उसमें मैंने फिन्स क्या होता है, है ना, कैसे क्या होता है उसमें एयर फिन्स में, कैसे एयर फिन्स के द्वारा कैसे कूल्ड होता है इंजन, ठीक है, उसके बारे में पूरा मैंने ब्रीफली बता दिया था। ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑलरेडी इसका आपका आंसर यदि कल का वीडियो देख रहे हो तो ये ऑलरेडी इसका आंसर आप बता सकते हैं। इनटेक मैनिफोल्ड क्या होता है, वॉल्व डोर क्या होता है और एग्जॉस्ट पाइप क्या होता है, है ना, इसके बारे में। तो आंसर क्या होगा इसका, जैसे यहाँ पर ये है मान लीजिए इंजन, है ना, यहाँ पर ये जो इंजन आपका रहता है पेट्रोल इंजन, जैसे कहीं का भी ये अभी बाइक्स का इंजन देखेंगे, इंजन पे आप देखिएगा इस तरह से ये फिन्स बने हुए होते हैं इंजन के चारों तरफ इस तरह से, है ना। तो ये होता ही है कि यहाँ से एयर निकलने के लिए रहती है, एयर आती जाती है, जब ये इंजन गर्म होता है तो ये जो एयर रहती है यहाँ से पास होती रहती है, जिसके कारण इंजन जो को ठंडा रखती है ये एयर, ठीक है, इसलिए ये एयर सिलेंडर के हेड पर बनाए जाते हैं, ये एयर फिन्स होते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा, ए, आंसर होगा इसका ए, ठीक है। Where the metal fins are provide in the air cooled engine, air cooled engine में धातु के पंख कहाँ प्रदान किए जाते हैं, सिलेंडर एंड हेड, ठीक, सिलेंडर एंड हेड, इस पर इसका आंसर हो जाता है ए। ओके, आशा करता हूँ आपको पूरे क्वेश्चन बन रहे होंगे। यदि ये क्वेश्चन बन रहा है तो कल का वीडियो आपने पूरा देखा होगा, ठीक है, बहुत आसानी से ये आप आंसर इसका बता सकते हैं।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आपसे पूछा गया है how the water circulation is obtained in thermosiphon system. Thermosiphon प्रणाली में पानी का संचालन कैसे प्राप्त किया जाता है। अच्छा, ये शायद इससे प्रीवियस वीडियो में, इसे शायद टेंथ या टेंथ या नाइन्थ में हमने देखा था, थर्मोसाइफन सिस्टम देखा हुआ था, force feed system, cooling system देखा हुआ था, है ना। उसमें मैंने पूरा ब्रीफली समझाया हुआ था, शायद होगा इसमें भी। हाँ, ये है थर्मोसाइफन सिस्टम है। अब देखिए, मैंने उस दिन भी बताया हुआ था कि ये आपका बॉटम टैंक होता है और ये होता है अपर टैंक होता है, ठीक है। अब थर्मोसाइफन सिस्टम में क्या होता है कि इसमें ये, वैसे तो इसमें सबसे कम कूलिंग सिस्टम होता है, सबसे कम, है ना, अब कूलिंग सिस्टम होता है। यहाँ पर अपर, यहाँ पर देखिए वाटर यहाँ पर रहता हुआ है, है ना, वाटर यहाँ पर रहता है। अब ये होता है ये कि जब इंजन गर्म हो जाता है तभी ये प्रक्रिया इसकी स्टार्ट होगी, ठीक है। देखिए स्टार्टिंग से बताता हूँ, यहाँ पर वाटर रहता है, ठंडा पानी यहाँ पर रहता है, ठीक। जब इंजन, जब जैसे ही ये ठंडा पानी यहाँ से जाएगा, इंजन जैसे ही गर्म होगा, ठीक है, ये इंजन ऐसे पानी यहाँ से जाते जाएगा, इसको थोड़ा सा ऊपर रखते हैं, ठीक, तो पानी ऐसे जाएगा और यहाँ पर जब यहाँ पर जाएगा इंजन ये गर्म रहता है, ठीक है। जब गर्म होने के कारण यहाँ से ही पानी हीटअप होकर ऊपर उठता है, ऊपर उठने के बाद ये यहाँ से, यहाँ से होते हुए ये ऊपर वाले हेडर टैंक में जाता है, ठीक है। यहाँ से हेडर टैंक में से होते हुए फिर यहाँ से ये जो लगी हुई होती हैं इनके द्वारा, फिन्स के द्वारा ठंडा होकर नीचे वापस चला जाता है। ये इस तरह से प्रक्रिया इसमें चलती रहती है, ऑटोमेटिकली नेचुरल रहती है इसमें, ठीक है। ये इस तरह से प्रक्रिया इसमें चलती रहती है। फिर ये ऐसे जाता है, पानी ऐसा आता है, फिर यहाँ पर घूमता है, फिर यहाँ से ऐसा जाता है, ठीक है। साइफन सिस्टम में क्या होता है, पानी यहाँ से चलकर यहाँ जाता है, यहाँ से फिर ये हीटअप होकर पानी यहाँ से ऊपर जाता है इसमें, ठीक है। ऊपर वाले से फिर यहाँ से ये ठंडा होकर यहाँ से जो हवा आती रहती है इससे ठंडा होकर नीचे जाता है ये, ठीक है। आजकल तो वैसे ये सब बंद हो चुका है, बाकी न्यू आ चुके हैं अब, है ना। तो ये इस तरह से होकर ये ऐसा, तो ये इसकी रहती है वर्किंग, ठीक है। ये होता है आपका थर्मोसाइफन कूलिंग सिस्टम। चलिए फोर्स फीड सिस्टम मैं समझा चुका हूँ, उस क्लास में आप जाकर एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो थर्मोसाइफन सिस्टम में आपसे पूछा गया था how the water circulation is obtained thermosiphon system. Thermosiphon system में वाटर प्रणाली कैसे संचालन होती है, तो कैसे होती है, by density of water hot, water of hot and cold water, ठीक है। पानी के गर्म और ठंडे होने की डेंसिटी पर निर्भर करता है। फोर्स फीड सिस्टम में तो होगा नहीं ये, है ना, क्योंकि उसमें तो पंप का यूज़ होता है, ठीक है, पंप के द्वारा उसे खींचा जाता है वहाँ से, ठीक। तो ये होता है इसमें क्या, by density of the water and hot water of hot and cold water, ठीक। ये बी इसका आंसर रहेगा।
ये वो वाला इससे पिछले वीडियो में शायद मैं यहाँ पर पिन कर दूँगा उसको, ठीक है, तो वो आप देख लीजिएगा। ओके, चलिए इसका आंसर होगा आपका ये बी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलिए, ये है थर्मोसाइफन कूलिंग सिस्टम। चलिए नेक्स्ट है, what is the effect of the water level fall down in the thermosiphon system. अब आपसे पूछा गया है कि ये जो थर्मोसाइफन सिस्टम है इसमें यदि वाटर डाउन वाटर डाउन हो जाए, पानी कम हो जाए तो क्या होगा। सिंपल सा है, जब वाटर ही डाउन हो चुका है तो क्या होगा, जल का स्तर ही गिर गया है तो क्या होगा, सर्कुलेशन डिसकंटिन्यू हो जाएगा, सर्कुलेशन बंद हो जाएगा। ठीक है, सर्कुलेशन क्या होगा, बंद हो जाएगा। क्या होगा इसका आंसर, सर्कुलेशन डिसकंटिन्यू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, यही हमारे पूरे क्वेश्चन थे यहाँ पर। ठीक है, तो ये आशा करता हूँ कि आपको ये सभी क्वेश्चन का आंसर बन गया होगा। ठीक, ये इस तरह से क्वेश्चन थे और भी हम क्वेश्चन कल से इसको कंटिन्यू करेंगे आगे, है ना। तो आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो आपको आ, पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you.